आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले भले स्टॉक के बारे में है। इससे स्टॉक को डिस्कस करने का मुख्य कारण यह है कि एक ब्रेकिंग न्यूज स्टैंड होते हुए दिख रहा है कि ये स्टॉक ने जी पावर के साथ कोलेबरेट करके इंडियन नेवी के लिए इलेक्ट्रिक प्रोपल्शन सिस्टम बनाने जा रही है, जिससे पहले हमने एनटीपीसी के एनटीपीसी के तरफ से एक बिग ऑर्डर विन करते हुए देखा था। ये सभी न्यूज़ के बाद अगेन ये स्टॉक एक अपडेट के लिए तैयार होते हुए दिख रही है। आज के ट्रेनिंग सेशन में स्टॉक में दो प्रतिशत की तेजी दिखी और लगभग वॉल्यूम तीन करोड़ के आसपास का था। इस समय जो कनेक्शन ओवरऑल मार्केट के अंदर आया था, जब निफ्टी ने लगभग 16,800 के लेवल को टच किए थे, तब इसे स्टॉक ने भी लगभग 44 से 44 तक के लेवल को भी टच किया। अगेन ये स्टॉक तिरपन के प्राइवेट होते हुए दिख रहा है, जो किसी स्टॉक का 50 डे मूविंग भेजें। चौवन दशमलव पाँच शून्य के ऊपर के क्लोजिंग प्राइस से स्टॉक में ऑप्शन दिख सकता है और एक माइनर रेजिस्टेंस एक तो इस स्टॉक में सत्तावन तक का है और सत्तावन के ऊपर के क्लोजिंग स्टॉक में पहला टारगेट चौसठ और दूसरा टारगेट अस्सी प्लस का सीओडी दिखने वाला है। ओवरऑल ये जो प्राइस आप देख रहे हैं तिरपन का, ये प्राइस लगभग पिछले वन ईयर से कंसोलिडेट होते हुए दिख रहा है। 2021 12 मार्च के आसपास का प्राइस जो था, इससे स्टॉक का छप्पन के आसपास का ही था। अगेन इस स्टॉक में पिछले एक साल में वन ईयर में हमने देखा कि काफी अपसेट डाउन साइड अगर आप देखेंगे तो छप्पन के प्राइस से स्टॉक ने लगभग 35 प्रतिशत तक के रिटर्न दिए और सड़सठ के लेवल को टच करने के बाद आगे नहीं से। स्टॉक में अगर डाउन ट्रेंड की बात करें तो यही सत्तावन के प्राइस से स्टॉक में लगभग बीस प्रतिशत तक के डाउन ट्रेंड भी दिखे। यानी पिछले एक साल में जहां बीस प्रतिशत का डाउन ट्रेंड मैक्सिमम दिखा, वही मैक्सिमम पैंतीस प्रतिशत की आप ट्रेंड देखें। अगेन ये स्टॉक एक अपर ट्रेंड 80 प्लस के टारगेट के लिए तैयार हो रहा है और इस स्टॉक में जो स्टॉप लॉस लेके चलना है वो स्टॉप लॉस इस स्टॉक में 4648 के स्टॉप लॉस को फॉलो करें।